हेलो गाईज तो क्यासे हो आप लोग आई होप अच्छे होंगे तो मेरा नाम है रोष्ट कुमार और आज हम बीस्टी फांडियर की बुक लीनियर अलज्याब्रा और इसका चेप्टर नमबर 6 ड्यूल स्पेसिज एंड बेसिज की एक्जाम्पल नमबर फर्स्ट को आज हम सो प्रद्र नमबर बन को आपने एक फील के साथ समझना है क्योंकि आपको मैं इस इक्जाम्पल का फील दिला दूँगा बस आपको जहें डैफिनेशन जाद रखना पड़ेगा बेसिस का बाकि का आपको एक एक पार्ट समझाऊंगा तो आपने वीडियो में बने रहना है त जल्दी से हम करते हैं इस को स्टार्ट और ये कोशन का पेज नमबर है ने वना 489 नू बुक में ओके जल्दी से इसका सिल्यूशन पार्ट हम स्टार्ट तो ये रहा आपके पास क्वेशन आपने पढ़ लेना है और साइड बगल में आपको एक नमबर दिख रहा है मालु आपको किसी भी क्वेशन में प्रोब्लम आती है तो मुझे वो क्वेशन बड़ सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको वो क्वेशन पीडियो के रूप में मिल जाएगा ओके तो हम पढ़ते हैं अपना क्वेशन तो जह रहाँ के पास ड्यूल ड्यूल का मतलब होता है कि दो और इस इकल टू इवन और एटु दे रखा हमारे पास ड्यूल नेचर का गोशन ऑफ और और एवन और एटू की वैलिए दे रखे है ठीक है मालों जहां पर ड्यूल बोला गया है तो मतलब दो होने चाहिए अगर तीन हो जाता है तो जहां पर आर क्यूब आ जाएगा ठीक इत से कहां से आ गया, है है यह है, देखो है जो एक है किया है जै कि जो है एक वेक्टर है एक बैक्टर है या इसको बेूल देना ठीक है न्हक help है दो फंकेक्ष्न को लिखा जाएग। मौन malad हो, जहां पे e3 भी होता तो जहां पर r cube आ जाता है पहले यह बात clear हुई ठीक है तो clear हुई है तो आगे बढ़ते हैं फिर dimensions b arbitrary बोलो जा star बोलो ठीक है तो उसको लिखा जाता है dimensions b is equal to 2 sir 2 क्यों लिखा 3 क्यों लिखा देखो बोई तो बात है कितने function है एक एक और दो एक और दो ठीक है और इसको जब माना जाएगा b is equal to r का square ठीक है यह बाला उपर बाला लिख दिया over r contain two function ऐसा लिख देना है two function कितने function है दो function का है अगर तीन का होता था हुजर 3 लिख देना है आपने clear हुआ ओके अब देखो इसको ना अब दो function है तो इसको ना दो function में divide कर लो ठीक है कैसे अब देखो एक मां तो हुआ है ऐसे कर लो बीवन इस इकल टू फाइवन कोमा फाइटू ऐसा लिख सकते हो ओके अब देखो इनको क्या करना है यह जो है ना अब इनको अलग अलग function के साथ satisfy करवाना है ओके देखते जाओ तो बीजा ड्यूल बेसिज लिखते जाओ बेसिज ओफ बी ओके यह जो पहले बी अब बीवन ले ले लेना ठीक है आगे देखो अब एक और function चाहिए हमें फाइवन और एक्स कोमा वाई इसको प्रूफ करने जाए के लिए ठीक हो मतलब हमने जे लीनिर कॉंबिनेशन में है तो पढ़ा है दो function आते हैं तो वो कैसा लिखना है फाइवन आपको लिखना पड़ेगा आलफा एकस और बीट्डा वाई यह तो definition नहीं है ज Lumnet बटाताती है यह लिखना पड़ेगा और फाइटू को आपको लिखना क्या है R square है मतलब dual number है ओके ये नमबर होई ना एक रियल नमबर मत पढ़ लेना ठीक है इसको तो उपड़ भी सकती हो रियल नमबर ऐसे लग रहा है कि रियल नमबर हो के तो यहां पर मैस यूज चेहां पर आपने चला रहा है लिखे ना है टाहलों का वैल्योध निया करेंग गम एक्स और डेल्टा वाई अलग से लिख लिया ओके आगे देखो कैसे करने डेफिनेशन चाहिए डेफिनेशन आपको ड्यूल की जात होनी चाहिए और भी के वार एफ आई भी हो सकता है ठीक है नॉर्मल है तो डेल आई के इस इकल टू तो फंक्शन एक इफ वन के के लिए अपका होना चाहिए और 0 के लिए आपका हमेश्च हक्या होना चाहिए इकल टू नौट oh ओना चाहिए न फंक्शनर जेलना जो peng के फंक्शन है मैं बिलॉंग करना चाहिए कैसे करना है बिलुको को भी लोग कर रही तो वी के फंक्शन किया है यह ना तो देखो इसको हम ऐसे लिख सेते हैं बी-क इसको इसके साथ कंपैर्सन कर दो फाइवन इवन और इसको लेलो यह वाला फंक्शन है फाइवन इवन को हम लिख सकते ऐसा हम लिख सकते ही वन वन है तो delta मैं चेंज गर तो delta 1 आगया is equal to is equal to देखो जे बन बन चला हो तो one का function देखो क्या है पहला इदर आएगा ऑगे देखो हमारा किस के लिए चलेगा फाइटू के लिए चलेगा फाइ 2 के लिए जै क्या हो जाएगा 합ि結果 यह उत्व हो जाएगा फाइगा वोड कि यह भी तो आपको क्लियर हो रहा है ना अब जहां पर लिखतोㅠㅠ स्किप औंगे Eng फोगया था इसके लिए लिए क्या हमारी पास स्कीर निंठा वोगत इसके बाद हम यहां पर कर देते हैं ओके अब देखो अब थोड़ा से दिया लो जे 5 1 और जे 5 1 क्या आगे हमारे पास कौम बना आगे ठीक है अब देखो जे 1 और एक जे 0 मैंने ऐसे लिख दिया ओके अब देखो जे 1 पर न तो पहले बन पॉजिशन पर क्या रहा है वन आ र तो एकड़ू में 0 लिख दो ना अब देखो 50 2 का ले लो 5 न इदर देख ती जा तो j देत ओके पहला क्या मिलगि रहा जहांसे बाद दूप यहां मिल रा है क्या मिल रहा है शूरी स्वरी होड़ा सा मैंने रोंग ले लिया ओकै जहें इसी को घुमा देते हैं भी यह अमार बन बन मिल रहा हैं कि मतलए जही चेंज करते रहना है तो इतना तो आप के पास आगया अब आपने क्या करना है लिख देना है इधर जो आपके पास आलफा है है न यह वहला तो आल्फा का वेली क्या आपके पास यह था आल्फा तो आल्फा की वेली कितनी है वान यह जो 5 1 था न यह था आपका यह अगल जह आजएगा बीटा इस इकल तो जो फू perspectives लिखना है और यह आजएगा तीसरा function आपके पास गामा तो गामा का वेली कितना है जीरो अब यह जो वाला फंक्शन है ने डेल तो डेल हमारा आजएगा इसके एकल वान तो आपने यह क्वेशन ऐसे करना है ठीक है तो नीचे आप ऐसा लिख सकते हो इधर 51 x,y ऐसे लिख सकते हो यह भी x के एकल हो औक है अब देखंगो 52 xy is equal to जे y के एकल हुआ पथेद्क आप देखो नो क्योंकि एक्स का बेली कितना मिला है यहां पर वन मिला है यह एक्स के लिए मतलब हमेशा एक्स पहले मिला ना जे मालो जे एक्स है यह तो इसमें वाई हमें जीरो मिल रहा है जे क्यूं लेना है इसमें देखो हमें एक्स के मिल रहा है जीरो मिल रहा है इसमें झाल, झाल, झाल